तो गाइस मैंने जो तीसरे नंबर पे फ़ोन रखा है ये है मोटोरोला की तरफ से मोटोरोला एज थर्टी फ्यूज़न और इसका एट जी बी रैम वाला वेरिएंट आपको मिल जाएगा चालीस हज़ार के अंदर में। जाके आप लोग चेक कर सकते हो प्राइस वगैरह, मैंने सब कुछ चेक कर लिया है। चलिए बात करते हैं इस फ़ोन के specifications के बारे में कि इस फ़ोन में आपको क्या कुछ खास मिलता है। सबसे पहले डिस्प्ले की बात कर ले तो सिक्स पॉइंट फाइव फाइव इंचेस की एक full H D plus P OLED वाला पैनल दिया हुआ है और इस डिस्प्ले में आपको मिल जाता है वन हंड्रेड फोर्टी फोर हर्ट्ज़ का हायर रिफ्रेश रेट, जो कि आपको गेमिंग वगैरह खेलने में आपका बहुत ही हेल्प करेगा। और इस डिस्प्ले के ऊपर प्रोटेक्शन भी काफ़ी बढ़िया दिया हुआ है, गोरिल्ला ग्लास फाइव का प्रोटेक्शन दिया हुआ है। तो डिस्प्ले क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है, यहाँ पर आपको कोई शिकायत नहीं मिलेगा। और फ़ोन के कुछ अदर फीचर के एक्स्ट्रा फीचर की बात कर ले तो ये फ़ोन आपको जो है एंड्रॉयड ट्वेल्व के ऊपर आउट ऑफ द बॉक्स मिल जाएगा और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर का सपोर्ट दिया हुआ है, जो कि काफ़ी फास्ट काम करता है। और कैमरा सेटअप के बारे में बात कर ले तो बैक के साइड में दिया हुआ है ट्रिपल कैमरा सेटअप, जिसमें कि फिफ्टी मेगापिक्सल का, पचास मेगापिक्सल का मेन कैमरा, थर्टीन मेगापिक्सल का, तेरह मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल और टू मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा दिया हुआ है। इसके मेन कैमरे से आप मैक्सिमम फोर के थर्टी एफ पी एस तक का वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। और फ्रंट में सेल्फी कैमरे की बात कर ले तो थर्टी टू मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया हुआ है और उससे भी आप लोग मैक्सिमम फोर के थर्टी एफ पी एस तक का वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। बाकी बैटरी की बात कर ले तो फोर्टी फोर हंड्रेड एम एच की बैटरी दी हुई है, उसको चार्ज करने के लिए आपको बॉक्स में सिक्सटी एट वाट का फास्ट चार्जर दिया हुआ है, जो कि फ़ोन को आराम से पच्चीस से तीस मिनट में फुल चार्ज कर देगा। और नॉर्मल जिस पर आपको वन डे का बैकअप मिल जाएगा, वहाँ पर कोई दिक्कत नहीं आएगा। और बात करते हैं फ़ोन के परफॉर्मेंस के बारे में, प्रोसेसर के बारे में, तो इस फ़ोन में स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर दिया हुआ है, स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट प्लस, और ये मतलब कि प्राइस के अनुसार से बहुत ही बढ़िया प्रोसेसर दिया हुआ है। बैटल ग्राउंड्स गेम वगैरह भी आप लोग जो है हायर सेटिंग पर प्ले कर पाओगे, वहाँ पर भी कोई दिक्कत नहीं आएगा। बाकी day to day life use में बिल्कुल ही मतलब स्मूथ एक्सपीरियंस रहेगा, वहाँ पर भी आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा। Day to day life usage में मल्टीटास्किंग हैवी यूजेज बिल्कुल ही आसानी से कर लोगे, वहाँ पर भी कोई दिक्कत लेकर के नहीं आएगा। चलिए बात करते हैं दूसरे नंबर वाले फ़ोन के बारे में। गाइस मैंने जो दूसरे नंबर पे फ़ोन रखा है ये वीवो की तरफ से वीवो वी ट्वेंटी सेवन, और इस का इस फ़ोन का भी वेरिएंट आपको एट जी बी वाला वेरिएंट चालीस हज़ार के अंदर में मिल जाएगा। चलिए बात करते हैं इस फ़ोन के क्या कुछ खास दिया हुआ है। सबसे पहले डिस्प्ले की बात कर ले तो सिक्स पॉइंट सेवन एट इंचज़ की एक full H D plus super AMOLED वाला पैनल दिया हुआ है और इस डिस्प्ले में आपको वन हंड्रेड ट्वेंटी हर्ट्ज़ का हायर रिफ्रेश रेट भी मिल जाता है। तो डिस्प्ले की क्वालिटी सही है, यहाँ पर भी कोई दिक्कत आपको दिया हुआ नहीं है। और फ़ोन के कुछ अदर फीचर के बारे में बात कर ले तो इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर का सपोर्ट दिया हुआ है, जो कि काफ़ी फास्ट काम करता है। और फ़ोन एंड्रॉयड थर्टीन के ऊपर आउट ऑफ द बॉक्स मिल जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और कैमरा सेटअप के बारे में बात कर ले तो बैक के साइड में दिया हुआ है ट्रिपल कैमरा सेटअप, जिसमें कि 50 मेगापिक्सल का, 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा दिया हुआ है। और ये मतलब कि रिंग लाइट वाले कैमरा के साथ आता है, यानी कि इस फोन का जो कैमरा क्वालिटी है काफ़ी बढ़िया हुआ है। और जो रिंग लाइट मतलब कि सेंसर दिया हुआ है, एक, एक तरह से इसको आप फ्लैश लाइट बोल सकते हो, वह काफ़ी अच्छा है। और इसके मेन कैमरे से आप मैक्सिमम फोर के थर्टी एफ तक का वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। फ्रंट में सेल्फी कैमरे की बात कर ले तो वहाँ पर आपको मिल जाता है फिफ्टी मेगा पिक्सल का, पचास मेगा पिक्सल का सेल्फी कैमरा और उसे भी आप लोग जो है मैक्सिमम फोर के थर्टी एफ तक का वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। बाकी आपको कैमरा में सारे फीचर मिल जाएगा, वहाँ पर आपको कोई कमी नहीं मिलेगा। और वीवो का जो कैमरा होता है वो काफ़ी अच्छा फ़ोन होता है, मतलब कैमरा उनका जो है काफ़ी अच्छा होता है। और बैटरी की बात कर ले तो forty six hundred M H की एक बड़ी बैटरी दी हुई है, उसको चार्ज करने के लिए आपको बॉक्स में सिक्सटी सिक्स वाट का फास्ट चार्जर दिया हुआ है, जो कि फ़ोन को आराम से पच्चीस से तीस मिनट में फुल चार्ज कर देगा। और नॉर्मल यूजेस पे को वन डे का बैकअप मिल जाएगा, वहाँ पर भी कोई दिक्कत नहीं आएगा। और प्रोसेसर की बात कर ले तो इस फ़ोन में मीडियाटेक का प्रोसेसर दिया हुआ है, मीडियाटेक डायमेंसिटी सेवन हंड्रेड, और ये मतलब कि ठीक ठाक प्रोसेसर है। बैटल ग्राउंड्स गेम वगैरह आप हायर सेटिंग पर प्ले कर पाओगे, वहाँ पर भी कोई दिक्कत नहीं आएगा। बाकी day to day life usage में भी बिल्कुल ही स्मूथ एक्सपीरियंस रहेगा, वहाँ पर भी कोई दिक्कत नहीं आएगा। प्रोसेसर में आपको कोई भी लैग या फिर जिटरिंग इशू कुछ भी आपको नहीं मिलेगा, तो प्रोसेसर भी फ़ोन का काफ़ी अच्छा दिया हुआ है। चलिए बात करते हैं फाइनली पहले नंबर वाले फ़ोन के बारे में। और गाइस जो मैंने पहले नंबर पे फ़ोन रखा है ये एक नॉन चाइनीज smartphone है सैमसंग की तरफ से, Samsung Galaxy S twenty F E. और इस फ़ोन का भी एट जी बी रैम वाला variant, one twenty eight G B storage वाला वेरिएंट आपको चालीस हज़ार के अंदर में मिल जाएगा। चलिए बात करते हैं इस फ़ोन के specifications आपको क्या कुछ खास दिया हुआ है। सबसे पहले हम डिस्प्ले की क्वालिटी की बात कर ले तो 6.5 इंचेस की एक full H D plus dynamic AMOLED वाला पैनल दिया हुआ है और ये जो कि पैनल काफ़ी अच्छा पैनल है और 120 हर्ट्ज का आपको हायर रिफ्रेश रेट भी काफ़ी बढ़िया जो है दिया हुआ है, जो कि आपका गेमिंग वगैरह आपका हेल्प करेगा। तो डिस्प्ले क्वालिटी बढ़िया दी हुई है, यहाँ पर कोई शिकायत नहीं है। चलिए बात करते हैं फ़ोन में कुछ एक्स्ट्रा फीचर के बारे में। बाकी आपको फ़ोन में जो है इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर का सपोर्ट दिया हुआ है, जो कि काफ़ी फास्ट काम करता है। और कैमरा सेटअप के बारे में बात कर ले तो बैक के साइड में दिया हुआ है ट्रिपल कैमरा सेटअप, जिसमें कि ट्वेल्व मेगापिक्सल का, बारह मेगापिक्सल का मेन कैमरा, जो कि ओ I S sensor के साथ आता है। यानी कि जब भी आप वीडियो वगैरह शूट करिएगा तो आप लोग का वीडियो काफ़ी ज़्यादा हिल जाता है, तो वीडियो आपका हिले नहीं, सेक नहीं हो, इसको स्टेबलाइज रखे, इसलिए ओ I S दिया हुआ है ट्वेल्व मेगापिक्सल का मेन कैमरा के साथ। बाकी एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल और ट्वेल्व मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस दिया हुआ है। और इसके मेन कैमरे से आप मैक्सिमम जो है फोर के सिक्सटी एफ पी एस तक का वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। फ्रंट में सेल्फी कैमरे की बात कर ले तो थर्टी टू मेगापिक्सल का, बत्तीस मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया हुआ है और उससे आप लोग maximum full H D sixty F P S तक का वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। बाकी कैमरा में आपको सारे फीचर मिल जाएगा, वहाँ पर कोई कमी नहीं मिलेगा। और सैमसंग के फ़ोन के कैमरा काफ़ी अच्छे तरीके से ऑप्टिमाइज होते हैं, तो सेल्फी फोटो वगैरह वीडियो वीडियो वगैरह जो है आपका काफ़ी अच्छा निकल के आएगा, वहाँ पर भी कोई दिक्कत नहीं आएगा। और बैटरी की बात कर ले तो जो है forty five hundred M H की एक बड़ी बैटरी दी हुई है और ये सपोर्ट करती है ट्वेंटी फाइव वाट के चार्जर को, जो कि चालीस से पैंतालीस मिनट में बैटरी को फुल चार्ज कर देगा। और चार्जर आपको बॉक्स के साथ नहीं मिलेगा, आपको एक्स्ट्रा अलग से ख़रीदना पड़ेगा। बाकी प्रोसेसर की बात कर ले तो इस फोन में स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर दिया हुआ है, स्नैपड्रैगन एट सिक्सटी फाइव, और ये मतलब कि पावरफुल प्रोसेसर है, यहाँ पर आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा। और बैटल ग्राउंड्स गेम वगैरह भी जो है हायर सेटिंग पर आप लोग प्ले कर पाइएगा, वहाँ पर कोई कोई दिक्कत लेकर के नहीं आएगा। बाकी day to day life multitasking है भी जो बिल्कुल ही एक स्मूथ एक्सपीरियंस, बिल्कुल ही मक्खन वाला एक्सपीरियंस रहेगा।
वहाँ पर भी कोई दिक्कत लेकर के नहीं आएगा। तो गाइस यार ये रहा तीनों स्मार्टफोन जो कि आपको चालीस हज़ार के अंदर मिल जाएगा। आप अपने अनुसार से किसी को भी बाई कर सकते हो। मैंने तो आप लोग को सब कुछ बता दिया। तो गाइस I hope कि आपकी वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए मिलेंगे किसी अलग इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।